हेलो दोस्तों मैं हूँ अभिशेक और जी टी यू डेली टेक के इस नए एपिसोड में मैं आपका स्वागित करता हूँ इन वीडियोस के अंदर हम बताते हैं आपको लेटेस टेक निउस के बारे में साथ इसाथ आप लोगों के जो टेक क्विशन्स आते हैं कमेंट्स में उनका जवाब भी आपको मिलता है तो चलिए शुरुबात करते हैं आज के एपिसोड के साथ और सबसे पहले बात कर लेते हैं जी टी यू टेक पोल के बारे में तो टेक पोल हमने डाला था और वहाँ पर मैंने बोला था कि भई वन प्लस नॉट जो कि एक री ब्रैंड़ेट फोन हो सकता है रियल्मी एक सिप्टी का अगर ऐसा होता है तो क्या आप उस फोन को लेंगे तो ज़्यादतर लोग यही कह रहे हैं कि हाँ वो तब भी इस फोन को लेंगे क्योंकि वन प्लस के फोन के अंदर क्लीन यू आई मिलता है जो कि आज कल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन्ट है तो ऐसे में आप अपने कमेंट जरूर लिखना नीचे वीडियो के ताकि मुझे पता चले कि आपको क्या लगता है चलिए शुरुवात करते हैं आज की टेक निउस के साथ और पहली टेक निउस आ रही है यहाँ पे ओपो की तरफ से ओपो का रेनो 4 लाँच होने वाला है बहुत जल्द और यह फोन सब लोगों को लग रहा था कि पर स्नाप्रेगन 765 के साथ आएगा लेकिन इसमें 720G आएगा जी हाँ ओपो रेनो 4 जो है आने वाला है और यह फोन look and feel में तो बहुत अच्छा लग रहा है overall design वाइस भी काफी अच्छा है लेकिन इस फोन का जो overall processor है वो weak लग रहा है इस फोन में आपको 6.5 इंच का AMOLED इस्पेल मिल जाएगा 48 MP का camera मिल जाएगा और साथ में 12 MP प्लस 13 MP का camera combination मिलेगा यानि की triple camera set up है पीछे की तरफ तो देखते हैं price क्या होती है तब इसके बारे में ज़्यादा comment करेंगे लेकिन ये phone look and feel में बहुत संदर लगता है दोस्तो अगली खबर आ रही है OnePlus की तरफ से और OnePlus के launch होने वाले है TWS वाले यानि की wireless Bluetooth headphone P और ये कुछ-कुछ वैसी रहेंगे जैसे बाकी आपने देखे है आपे Xiaomi के, Realme के तो OnePlus का definitely मुझे लगता है कि premium design होगा और कम से कम 4-5,000 रुपे के ये मिलेंगे और ये launch होंगे OnePlus के नई phone के साथ जो की OnePlus Nord है जिसके बारे में बहुत ज़ादा hype create हो चुकी है लेकिन OnePlus के TWS आ रहे है ये पहली बार एक नई खबर है और मुझे लगता है कि ये Amazon के through sell होंगे इसके बारे में जो information बताई जा रही है उसके साथ से तो ऐसा ही है और अगर ये आते हैं तो मुझे लगता है ये अच्छा competition दे सकते हैं बाकी और TWS का अगली खबर आ रही है Realme की तरफ से Realme launch करने वाला है एक high wattage वाला charger 120 watt का charger Realme की तरफ से आ सकता है और ये charger आपके phone को जो कि 4000 mAh बैटरी वाला phone है अगर उसको तकरीबन 15 से 20 minute के अंदर full charge कर सकता है जो कि बहुत ही fast है अब तक इतना fast charger कोई भी इंडिया में launch नहीं हुआ है और ऐसा कुछ अगर आता है तो यहाँ पर Xiaomi भी शांत नहीं बैटेगा क्योंकि Xiaomi का भी 120 watt वाला charger रेडी है तो वो लोग भी उस charger को लेके आएंगे अब बात करते हैं Realme की एक और news और यह है Realme 6i के बारे में Realme 6i बहुत जल्द launch होने वाला है इसके बारे में flip card के अपर कुछ images आ गई थी जिसके अंदर दिख रहा है कि यह powerful phone हो सकता है और कहा जा रहा है कि Realme 6i 14 July को ही launch हो जाएगा Realme C11 के साथ तो यह दो phone बहुत जल्दी आने वाले हैं तो कमाल हो जाएगा और ऐसा नहीं है कि इन दोने phones के साथ-साथ Xiaomi शान बैठेगा Xiaomi का Redmi Note 9 के announcement हो चुकी है Redmi 9 के announcement भी बहुत जल्दी होने वाले है तो Xiaomi भी अपनी तरफ से दो phone लेके आने वाला है इन दोने phone से लड़वाने के लिए अगली खबर आ रहे है Xiaomi की तरफ से Xiaomi launch करने वाला है अपने multiple product global market में जिसमें Mi Band 5 है Mi TV है, Mi Scootie है इसमें से सबसे जादा exciting हमारे लिए है Mi Band 5 क्योंकि जैसे ही ये device globally launch हो जाता है वैसे ही ये इंडिया भी आ जाएगा अगली खबर आ रहे है Vivo की तरफ से Vivo का X50 जो की 765G वाला phone है वो इंडिया में बहुत जल्ड launch होने वाला है और ये मुझे लगता है कि July के महिने में ही आ जाएगा इसके बारे में information आ चुके है मारे पास specification भी clear हो चुकी है और ये phone 765G का हो सकता है सबसे सबस्ता phone हो बाकी देखने वाली बात होगी कि किस price point पे Vivo launch करता है इस phone को बाकी जो भी होगा जैसे भी होगा इसका review भी हमारे channel पे आपको मिल जाएगा और unboxing भी आपको मिल जाएगी लास्ट खबर आ रही है Google की तरफ से और ये बहुत ही बड़े खबर है Google की तरफ से pixel 5 जो है launch होने वाला है ये एक और 765G वाला phone है अब excitement इसलिए क्योंकि finally Google Pixel 5 इंडिया में भी launch होगा unlike Google Pixel 4 जो की launch नहीं होगा इंडिया में तो ऐसे में Google Pixel 5 इंडिया में launch होगा और इसमें 765G OLED display मिलेगा बिल्कुल जैसा है आपको iPhone के अंदर मिलता है साथ ही जत्व में dual rear camera मिलने वाले हैं single punch hole design है इस बार notch वगेरे नहीं है इसमें punch hole है तो overall देखने में इस फोन बहुत अच्छा लग रहा है और मुझे लगता है कि इसका camera बाकी सब phones को पीजे छोड़ देगा खाफ दोर से जितने भी 765G वाले phone है और अगर ये 765G वाला phone है तो ये 25,000 से शुरू हो सकता है ऐसे में अगर Google का phone आपको 25,000-30,000 का मिल जाए तो मैं ऐसे में OnePlus को भी छोड़ दूँगा Google Pixel 5 के लिए ऐसा मेरा मानना है आपका क्या मानना है ये जरूर लिखना नीचे comment section में तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आप लोगों के tech questions का जवाब देने का और ये question आप पूछ सकते हैं इसी video के comment section में आपको hashtag use करना है GTU Daily Tech टोकिम पे सिर्फ वोई questions लोँगा जिसमें ये hashtag होगा और जो भी text related question है आप पूछ सकते हैं तो पहला question ले लेते हैं महमत सलीम का और ये पूछ रहे हैं कि bro when will Realme launch Realme 6i तो Realme 6i बहुत जल्दी launch हो रहा है जोलाई के महिने में ही आपको Realme 6i देखने को मिल जाएगा 14 जोलाई डेट आ चुकी है तो अब वेट करना हमारी unboxing का और हमारे review का भी अगला question यहाँ पर विकी शर्मा का ले लेते हैं सर डेटा privacy पे एक video बनाईए सब धागे खोल कर रख दीजिए जैसे कि हमारे data हमारे देश के साथ क्या कर सकते हैं चाइना वाले public इससे aware हो तो देखो data privacy से related बहुत सारी चीज़े अभी बन रही हैं और मुझे लगता है कि थोड़ा हमें समय देना होगा जो Chinese company हैं अपने software को update कर दें और उसके बाद मैं एक video बनाऊँगा कि उन्होंने क्या update किया actually में उन्होंने वो privacy holes fix किये या नहीं वो सब information आपको मिल जाएगी इस video में तो उस video का wait करना बहुत जल्द आपके लिए एक video लेके आएंगे जो कि सभी Chinese phones के बारे में होगा और ये होगा कि उनके अंदर किस तरह से आपका data चोरी होता है और आप कैसे उसको बचा सकते है अगला question मनीश की तरफ से GTU Daily Tech का hashtag इना ने use किया है आप भी use कीजे which one is the best Snapdragon 855 Plus processor with 4G Realme X3 बहतर है या फिर 765 with 5G in OnePlus not better है for longer usage तो मेरे साब से जादा बहतर है तो OnePlus not रहेगा क्योंकि वो सफता आएगा और उसमें performance अच्छी मिल जाएगी लेकिन अगर कोई gamer है तो उसके लिए मैं यहाँ पे recommend करूँगा कि आप Realme X3 के लिए जा सकते है लेकिन उस case में क्या है brightness कम है display की तो brightness की quality नहीं है तो आप उपने पैसे बचाईए और Realme X2 Pro लिजे जो की Snapdragon 855 Plus के साथ आएगा और यह phone अराम से आपको जो है कम price पे मिल जाएगा तो पैसे बचा सकते हैं आप और X2 Pro ले सकते हैं उसमें AMOLED डिस्पले भी है साथ यसाथ उसमें 855 Plus भी है तो Realme X2 Pro बहुत साई phone है और अगर आप वेट करना चाहते है नए phone का तो फिर OnePlus not आई रहा है तो दोस्तो यह थी आज की Tech News और आप लोगों के Tech के सवालों के जवाब मुझे उमीद है आपको वीडियो पसंद आए होगा इस तरह के और वीडियो के लिए लाइक और फॉलो कर लिजे सब्सक्राइब कर लिजे बेल नोटिफिकेशन को दबा दीजे ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और इस तरह के वीडियो रोज आते रहें बहुत बहुत शुक्रिया जैहिन वंदे मात्रम